Paris. Plaster of Paris का जो केमिकल फार्मूला है, वो है C S O four half H two O. इसका जो केमिकल नेम है, वो है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। आप जो है Plaster of Paris का केमिकल स्ट्रक्चर जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें क्या है कि कैल्शियम सल्फेट जो है उसके दो मॉलिक्यूल के बीच में एक वाटर मॉलिक्यूल है, शेयर्ड है। और जिप्सम जो होता है वो भी कैल्शियम सल्फेट का वाटर क्रिस्टल के साथ ही होता है, लेकिन उसमें एक जो कैल्शियम सल्फेट होता है उसके साथ दो वाटर मॉलिक्यूल होता है। हम क्या करते हैं कि जिप्सम को हीट करते हैं 100 डिग्री सेल्सियस पे। 100 डिग्री सेल्सियस पे अगर गर्म करते हैं तो उससे जो है कि कुछ वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो जाता है और कुछ वाटर मॉलिक्यूल उसके साथ ही रह जाता है। और जो वाटर मॉलिक्यूल उसके साथ बचता है उसमें दो कैल्शियम सल्फेट के बीच एक वाटर मॉलिक्यूल जो है वो शेयर्ड होते हैं। इसी को हम लोग बोलते हैं plaster of Paris. Plaster of Paris जो है उसका जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि ये इसको अगर हम इसमें अगर वाटर डालें तो अगर हम इसको पानी में डालते हैं, इसको वेट करते हैं तो ये जो है कि बहुत अच्छे से हार्ड हो जाता है कुछ टाइम के बाद, और जिस तरह से अगर हम उसको मोल्ड करके छोड़ दें उसी तरह से वो हार्ड हो जाता है और ये जो है जिप्सम में जिप्सम बन जाता है। तो हमने क्या देखा कि अगर हम अगर हम कैल्शियम सल ये पीओपी के अंदर पानी डालते हैं तो जिप्सम बन जाता है, और जिप्सम को अगर 100 डिग्री सेल्सियस पे अगर हम गर्म करते हैं तो वापस जो है वो Plaster of Paris बन जाता है। लेकिन हमने क्या किया, एक जगह हम इसको अगर 100 डिग्री सेल्सियस से अगर हम ज़्यादा गर्म कर देते हैं तो क्या होगा, तो होगा ये कि ये जो है एनहाइड्रस कैल्शियम सल्फेट बन जाएगा और इसको हम लोग बोलते हैं डेड बर्न प्लास्टर। और इसके बाद जो है हम कितना भी पानी पानी डाल दें बट ये वापस जो है जिप्सम नहीं बन पाएगा। तो इसीलिए जो है हम लोग इसको 100 डिग्री सेल्सियस पे ही गर्म करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अब हम इसको Plaster of Paris क्यों बोलते हैं? Plaster of Paris इसलिए बोलते हैं कि इसको बनाने वाली जो फैक्ट्रीज थी शुरू शुरू में वो पेरिस के अंदर ही थी, इसीलिए इसको हम लोग Plaster of Paris भी बोलते हैं। उसी तरह से जो ब्लैक सीमेंट था उसका जो मैन्युफैक्चरिंग था सबसे पहले कहाँ शुरू हुआ, वो पोर्टलैंड में शुरू हुआ था, तो इसीलिए हम लोग उसको जो है पोर्टलैंड सीमेंट भी बोलते हैं। ठीक है, तो वाइट सीमेंट को हम लोग Plaster of Paris बोलते हैं और जो ब्लैक सीमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं पोर्टलैंड सीमेंट। और हमने देखा था कि Plaster of Paris जो है उसका एक यूनिक प्रॉपर्टी है कि अगर उसको हम वेट करते हैं या फिर पानी डालते हैं उसमें तो थोड़ी देर में वो जिप्सम बन जाता है और बहुत जल्दी हार्ड हो जाता है। इसी प्रॉपर्टी को यूज़ करके हम लोग इसको अपने इंडस्ट्री के यूज़ में या फिर डेली यूज़ में हम लोग इसको यूज़ करते रहते हैं। तो आज हम देखते हैं Plaster of Paris के क्या क्या यूजेज हैं। Plaster of Paris का एक तो यूज होता है कि जब हमारे हम हमारे हाथ या फिर पैर कहीं पर फ्रैक्चर होता है तो डॉक्टर्स जो हैं इसका यूज़ करते हैं और वहाँ पे प्लास्टर लगा देते हैं, जिससे कि वो जो स्ट्रक्चर जो हमारा फ्रैक्चर हुआ था वो स्टेबल रहता है कुछ टाइम तक और जो जो बोन्स होते हैं उसको जुड़ने में हेल्प होती है। तो पहला तो यूज यही हो गया कि medical use for setting the fracture bone.
ठीक है, अब सेकंड हम लोग देख लेते हैं कि टॉय बनाने वाले जो हैं वो भी पीओपी का इस्तेमाल करते हैं। डेकोरेटिव मटेरियल बनाने के लिए भी यूज जाता है या फिर चीप जो ऑर्नामेंट होते हैं उसको बनाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं और क्या क्या होता है। एक तो फायर प्रूफिंग मटेरियल होता है पीओपी, और क्या होता है पीओपी का यूज। पीओपी जो है हाउस कंस्ट्रक्शन में सीलिंग जो बनता है, आपने देखा होगा फॉल सीलिंग जो होता है उसको बनाने के लिए भी Plaster of Paris का यूज़ किया जाता है। और क्या होता है कि वॉल पे जो पुट्टी लगता है, जिसको कि हम लोग पुट्टी बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, कॉमन लैंग्वेज में, घरेलू लैंग्वेज में, वो पीओपी ही हो, पीओपी ही होता है। तो हमने देखा कि पीओपी जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, काफ़ी यूजफुल है हमारे लिए, हमारे डेली लाइफ में हमारे सामने आता जाता रहता है। तो Plaster of Paris के बारे में हम लोग यही पढ़ेंगे।